नमस्कार बहुत स्वागत है आपका घर में कुछ ऐसे पौधे हैं जो जरूर लगाना चाहिए सुख सांती बढ़ती और समर्पी बढ़ती हैं वैसे कि आपके जुआ को बतागा जिस पौधे को पौधे को पक्ते को तोरने से फूलों को तूरने से दूद निकलता हो ऐसे भूल कर भी घर में घर के अंदर ना लगा इस बात का ध्यान रखेगा आप घर से बाहर लगा सकते हैं तो वास्तु में कुछ सूभ पौधे हैं जो आपके जीवन में खुसिया बढ़ाते हैं और उनमें से पहला अस्थान है मनी प्लांट तो मनी प्लांट को आप अपने घ घर के आप गलियारे में भी लगा सकते हैं इसका आपको बेनिफिट मिलता रहता है तो जो मनी प्लांट का पौधा है अगर आप इस पौधे में एक लाल धागा बांदे या इसके गमले में लाल कलर का एक रीबन टाइप का बना देते हैं तो धन स्थिर रहता है लेवेंड जो आपके राक्षस है यानि आपके जो दुर्गुन है या आपके मन में निगटी बिजार आ रहे हैं उसको हटा देता है ये पौधा इसलिए इसको सकात्मक पौधा के रूप में देखा जाता है और ये खराब नसों को भी सांथ करता है यानि आपका स्वास अच्छा प्रतीक है आप इसको अपने बेडरूम में रख सकते हैं इससे क्या होगा एक तो बुरे सपने नहीं आएंगे आपकी नीद अच्छी रहेगी आपके जीवन में खुसियां बढ़ेगी जगड़े लड़ाई विबाद सारे टेंसन समाव तो कमरे में आप एक लीली का पड़े कमाते हैं लेकिन जब आप इसको खिड़की के पास रखेंगे तो यह ऑक्सीजन की धारा को आगे बढ़ाता है और कमरे के अंदर एक खुबसूरत सांत महौल बनाए रखता है माना जाता है कि कमरे के अंदर से हानिकारक विसाक्त पदार से छुटकारा भी दिलवा आने में सहायक है यह पौधा इसके बाद नंबर आता है हमारे जीवन के सबसे में पौधा वो है तुलसी का क्योंकि हिंदू संस्कृति में पवित्र स्थान रखता है और जो तुलसी का पौधा है हर घर में होता है इनकी पत्तियों इनकी पत्तियां होती है भारी मात्रा मे oxygen का बिकिरन करती है इसलिए इस पौधे को बहुत जादा महत्री दिया जाता है तो तुलसी के पौधा जब भी आप अपने घर में रखें उसके भी तनी में लाल धागा बांध कर रखें लक्ष में स्थिर रहती है असोक का बिच आप इसको अपने घर से बाहर मुखे दरवाजे के आसपास लगा सकते है यह आपके दुखों और कोस्टों को दूर करता है माना जाता है कोई बेक्तिया सोक के पेड को छूले बहुत टेंसन मोह तो उसकी सारे दुख तकलीप यह पेड हर लेता है समाप्त कर देता है और जब आपके घर के बाहर रहेगी या आप चाहें तो बरंदे के लगभग में लगा सकते हैं तो ऐसे में यह पेड आप लगाते हैं तो यकीन मानिए दुख तो आएंगे ही नहीं हल्दी का पौधा हल्दी का पौधा अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो हल्दी का पौधा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे खुसियां बढ़ती है और यहां तक की नकात्मक उर्जा आपके घर में आप लोगों के जीवन में प्रवेशी नहीं कर पाता इसके साथ ही हल्दी का पौधा लगाने से आपके कुंडली का ब्रहस्पती भी मजबूत होता है जो की जीवन में प्रगती सुख बिलासिता का प्रभाव बढ़ाता है घर की नकात्मक उर्जाओं को समाप्त करता है समी का पौधा घर में हलांकि घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए आप घर के मुखे दरवाजे के पास लगा सकते हैं सुब सकतियों को आकरसीत करता है जीवन में कले संहर समाप्त करता है और अगर आप सणी गढ़से पिडित हैं तो समी का पौधा घर में जरू लगाएं और साम के वक्त सर्सों के तेल का दिया जलाएं घर के अंदर ना रखकर घर के मुख्य दरवाजे या दरवाजे के पास दाहिने तरफ रखें जिसके कारण घर में निगर्टिव एनरजी प्रवेश नहीं करेगी हर कारियों में सफलता मिलेगा और घर में पैसे भी टिकेंगे आक या मदार का पौधा मदार का पौधा सफेद मदार लगाना चाहिए ये आप घर के मुख्य दरवाजे के बाहर लगा सकते हैं बॉंडरी वाल के बाहर इसको लगाने से घर के बिगन बाधाएं दूर होती है दोस दूर होते हैं हर कारे बनते हैं और अगर इसके पुस्व भगवान सिप को नियमित रूप से अर्पित करें उनको चढ़ाएं तो जीवन में तरक्य होती है जेड प्लांट ये पौधा धन को आकरसित करने वाला हर कारियों में सफलदा दिलाने वाला पौधा है आप इसको अपने ओफिस बेपसायस थल पर भी लगा सकते हैं और ये पौधा गिप्ट में भी देने के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इस पौधे को घर के दरवाजे पर मुखे दरवाजे के दाहिनी तरफ रखें तो निगेटिव इनर्जी बाहार निकलेगी और आर्थिक स्थिति आपके उत्तम रहती है अनार का पौधा माना जाता है अगर घर में लगाया जाए तो करजों से मुक्ति मिलती है अगर अनार के पुस्प को सहद में डूगो कर सिबलिंग पर अर्पित किया जाए तो तीन दिन अर्पित करने से ही करज मुक्ति के रास्ते बनने लगते हैं करज मुक्ति मिल जाती है क्योंकि ये पौधा जीवन में धन और सम्रिद्धी लाता है इसको लगाने से ग्रह दोस दूर होते हैं सम्रिद्धी आती है और अगर आपका खाली प्लॉट है आप चाहते हैं कि घर बनमाना है पैसे नहीं है तो ऐसे में आप किसी भी महने की सुक्ल पक्ष में उस प्लॉट पर अनार का पौधा लगा दे तो धना आएगा और सिग्रही आपका प्लॉट में मकान बन जाएगा और ये है पचीरा प्लांट ये आर्थिक तंगी को दूर करने में समर्थ पौधा है क्योंकि महनत का फल तो हमेशा मिलता है पर भागे का साथ ना मिल पा रहा हो अर्चनी हो बाधाएं हो तब ये पौधा जरूर लगा है और इसको लगाने से मना जाता है इनकी पांच पतियां ब्रंभांड के पांच तत्तो का प्रतीक है तो तीन या पांच तनों को गूत कर बनाया गया पौधा बहुत जल्दी असर देने वाला होता है इसके बाद नमबर आता है गुलाब के पौधे का वास्तु कहता है कि काटेदार पौधे घर में नहीं लगाना चाहिए लेकिन आप गुलाब लगा सकते हैं गुलाब के पौधे को प्रेम सने और धन बढ़ाने वाला पौधा माना जाता है और गुलाब मालक्षमी को सबसे ज़्यादा प्री है अपराजिता का बेल अगर आप सफेद या बुलू कोई भी अपराजिता घर में लगाएं तो धन लक्षमी आकरसित होती है नीले रंग के अपराजिता के पौधे का पुस्प पानी में उबाल कर पीने से बुद्धियादा स्थेज होती है इसकी इन बाल हर्ट के लिए भी फायदे मंद होता है यानि आयुरुवेद भी और धम भी अब अन्त में नमबर आता है आउले के पौधे का माना जाता है जिस घर में आउले का पौधा होता है वहां लक्षमी स्थिर रहती है उस घर में कभी दरित्ता आही नहीं सकती हमेशा जमीन में लगाईए गमले में भूल कर भी मत लगाईएगा इस पौधे को गेंदे का पौधा अगर आप लगाकर घर में नियमित रूप से पानी डालें तो ब्रस्पती मजबूत होता है बैबाही जीवन बहतर रहता है करियर में नए रास्ते खुलते हैं हमेशा ही पीले फुलों वाला गेंदय का पौधा ही घर में लगाना चाहिए लाल या ओरेंज नहीं क्योंकि गेंदा का ये पौधा आपके घर में कीट पतंग से भी आपको रक्षा देता है वैसे तो आप चमेली का पौधा लगा सकते हैं क्योंकि चमेली सुक्रगरह का पौधा है और घर में लगाने से धन, प्रेम, बिवा, पिनमरता से जुरा हर मुश्किनों को समाफ्त करता है सब कुछ बढ़ाता है फिलाल विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्काइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हरहर महादेव चरू लिखें धन्यवाद